Hello everyone, last class में, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था यूनिक्स का इंट्रोडक्शनरी पार्ट क्या होता है, यूनिक्स की डेफिनेशन क्या होती है, यूनिक्स कहाँ पे डेवलप हुआ था, यूनिक्स के क्या फीचर्स होते हैं। आज हम ये कंटिन्यू करते हैं। बेसिकली यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम और जो हमारा जी you I basis पे ऑपरेटिंग सिस्टम हम लास्ट सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं, वो सेम फीचर्स होते हैं। जैसा कि हमने लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा था कि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है G U I basis Windows operating system, वो मल्टीटास्किंग होता है, मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता, बट उसके एक फीचर्स था multi programming, multi user. Same as it is Unix operating system के भी हमारे कुछ फीचर्स होंगे, उसको आज हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे देखिए, जब हम इसको डिस्कस करेंगे तो हमारा जो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है, इसके फर्स्ट फीचर्स होते हैं कि it is a multi user, means more than one user can use the machine at a same time. एक से ज़्यादा यूज़र हमारा सेम टाइम पे इस मशीन को यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड फीचर्स होता है it is a multitasking, means more than one program application can be run at a time. Third one features होता है it uses a great file structure, means Unix का अपना एक इंडिविजुअल फाइल स्ट्रक्चर होता है। इसमें जो भी हम प्रोग्रामिंग करेंगे, जो भी फाइल को रन कराएंगे, जिस भी डायरेक्टरी पे वर्क करेंगे, जिस भी फाइल का आउटपुट हम देखना चाहेंगे, वो अपना एक फाइल स्ट्रक्चर के अंदर में कंट्रोल करके रखता है। यूनिक्स में जितनी भी फाइल्स रहती हैं वो रूट के अंदर पे डिफाइन होती हैं और रूट के थ्रू ही हम उस प्रोसेस को, उस फाइल को एक्सेस कर सकते हैं। इसका फोर्थ फीचर्स रहती है कि it provide to security, means giving specific user permissions and many other. हर एक यूज़र को सिक्योरिटी प्रोवाइड होती है, उस फाइल को वो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम अपने आप में फाइल को प्रोटेक्ट करके रखता है और उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। इसके अलावा कुछ फीचर्स और भी होते हैं। जब हम फीचर्स को कंटिन्यू करेंगे तो it's a portable, Unix की सारी फाइल्स पोर्टेबल होती हैं। सो, ये फीचर्स थे। इसके अलावा हम नेक्स्ट वीडियो में इसका कुछ आर्किटेक्चर रहता है, कर्नल आर्किटेक्चर पे कैसा वर्क करता है, सिस्टम आर्किटेक्चर कैसा रहता है हमारा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का, ये कंटिन्यू करेंगे। सो, अभी तक, सो आज तक इतना ही। इस दोनों वीडियो में आपको यदि कोई डाउट हो तो आप डाउट क्लास में इसको क्लियर कीजिएगा। Thank you.